अगर आप karele ki sabji banane का यह तरीका अपनाएंगे तो जिनको करेला नहीं पसंद है वो भी आपसे मांग मांग कर किलो किलो भर करेला खा जाएंगे। करेला हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। इसमें एक नहीं हज़ारों बीमारियां दूर करने की क्षमता होती हैं। विटामिन्स और प्रोटीन का भंडार होता है। इसमें कड़वापन होता है, इसलिए इसे लोग पसंद नहीं करते हैं। मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कैसे इसका कड़वापन ख़त्म करें और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाएं, जिससे जिन लोगों को नहीं पसंद है वो भी आपसे मांग मांग कर खाएं। तो सबसे पहले करेले को बिना छीले काट लिया गया है और इसके बाद इसमें जो है नमक डालकर इसे रख दिया जाएगा। इसका मसाला हम लोग घर पर ही तैयार करेंगे। तो नमक मिलाकर करेले को रख दिया गया है और तवे पर एक चम्मच जीरा, एक चम्मच छोटी कलौंजी, एक बड़ा चम्मच सौंफ, उसके बाद एक बड़ा चम्मच इसमें खड़ी धनिया डाल दिया गया है। अब इन मसालों को अच्छी तरीके से आपको भूनना है। भूनने के बाद इसे हम लोग अलग निकाल लेंगे और अलग निकालने के बाद ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे हम लोग बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेंगे। यहाँ पर लगभग एक प्याज ली गई है, इसे जो है छील लिया गया। छीलने के बाद इसे जो है पीस पीस में कट कर दिया गया है। मसाला हमारा ठंडा हो चुका है, इसे मिक्सी के जार में डाल दिया जाएगा और उसके बाद इसका हम लोग पाउडर तैयार कर लेंगे। ये देखिए लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। नमक मिलाकर रखा गया था। अब आपको जो है करेले को हल्का सा प्रेस करना है हाथों से, लगभग 4-5 बूंदे इसमें पानी की निकलेगी, जिससे ये करेला आपका जो बिल्कुल ही कड़वापन इसका ख़त्म हो जाएगा। थोड़ा सा पानी निकला है, इसे आप चाहें तो आप इसे जूस में बनाकर पी सकते हैं। अब हम लोग सब्जी बनाएंगे। तो यहाँ पर सरसों का तेल डाला गया है और फिर करेले को जो है डाल दिया गया है। इसमें नमक डाल दिया गया है पहले से ही। तो हम लोग जो है इसे हल्का सा भून लेते हैं और भूनने के बाद इसे हम लोग ढक कर पकाएंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो लगभग 2 से 3 मिनट तक ढक देंगे और ढक देने के बाद तब तक जो है यहाँ पर एक आम लिया गया है, इससे जो है सब्जी में 10 गुना टेस्ट बढ़ जाएगा और बहुत ही अच्छा खट्टापन आएगा। तो आम को छीलने के बाद इसे जो है पीस पीस में कट कर लिया जा रहा है। इसे हम लोग सब्जी में डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह आमचूर पाउडर डाल सकते हैं। ये देखिए 2 से 3 मिनट हो चुका है। करेला हमारा लगभग लगभग सॉफ्ट हो चुका है। अब हम लोग जो है इसमें मसाले डालेंगे और तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग प्याज डालेंगे। प्याज यहाँ पर एक जो है पीस पीस में कट कर लिया गया है और इसे डाल दिया गया है। इसे हम लोग भून लेते हैं। प्याज भी हमारी पक जाएगी। ये देखिए इसे जो है ढक दिया गया है 2 मिनट के लिए। 2 मिनट के बाद आप देखेंगे कि प्याज भी हमारी इसमें जो है भून चुकी है और करेला भी हमारा सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें हम लोगों ने जो मसाला बनाया था इसमें डाल दिया जाएगा। मसाले के बाद एक चम्मच हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर डालने के बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद इसमें हम लोग कच्चा आम डाल देंगे, जो हम लोगों ने छील कर काटा था, आधा डाला गया है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर दिया जाएगा। मसाला इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब हम लोग इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए और करेले को सॉफ्ट बनाने के लिए एक छोटा कप इसमें हम लोग पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद इसे हम लोग फिर से दो मिनट तक ढक कर पकाएंगे। अब की ये हमारा बनकर रेडी हो जाएगा। बहुत ही परफेक्ट सब्जी बनकर रेडी होगी। ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है और धीरे धीरे से अब हम लोग खोल के चलाएंगे। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है करेला और सब्जी में बहुत ही अच्छी महक आ रही है। धीरे धीरे ये सूख जाएगा पानी जो इसका है, और सूखने के बाद इसे आप रोटी, पूरी, पराठे, चावल जिसके साथ आपका मन करे उसके साथ खा सकते हैं। ये सब्ज़ी आपकी हफ्तों नहीं ख़राब होती है, इसे आप फ्रिज में रखकर खा सकते हैं। सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है सब्ज़ी। इसे घर पर ज़रूर ज़रूर बनाएं, बच्चे बड़े बूढ़े सभी खिलाएं।